नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे गौतम बुद्ध से जुड़ी मुद्राओं के बारे में। ये टॉपिक छोटा है बट पास्ट ईयर में काफ़ी ज़्यादा इससे क्वेश्चन आए हुए हैं। सो आइए वन बाय वन डिस्कस करते हैं। सबसे पहले इस मुद्रा का क्या अर्थ होता है? सो मुद्रा वह तरीका है जिसके तहत हम अपनी कम्युनिकेशन को एक्सप्रेस कर सकते हैं बिना बातचीत के। ठीक है, ये non verbal mode of expression है जिसमें हैंड गेस्चर और फिंगर पोस्चर के माध्यम से खुद को एक्सप्रेस किया जाता है। सो ये क्या बात है कि गौतम बुद्ध की इमेजेस जब आप देखते हैं तो उनमें इन मुद्राओं का प्रयोग होता है। सो नौ प्रकार की बुद्धिस्ट मुद्रा काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। सबसे पहली है अभय मुद्रा। सो अभय मुद्रा की आप इमेज देख सकते हैं। ज़्यादातर स्कल्पचर में गौतम बुद्ध को अभय मुद्रा में ही रिप्रेजेंट किया जाता है। फिर ध्यान की अवस्था में जो मुद्रा होती है वह ध्यान मुद्रा कहलाती है। कर्ण मुद्रा देखिए, फिर वितर्क मुद्रा, भूमि स्पर्श मुद्रा, वराद मुद्रा, इसी तरह से कॉस्मिक, धर्मचक्र और वज्र, ये नौ मुद्राएँ काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हैं। नाव एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहला आता है धर्म धर्मचक्र मुद्रा। सबसे पॉपुलर मुद्रा ये है, ये रिप्रेजेंट करती है जब गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था, जब उन्हें सारनाथ में ज्ञान की प्राप्ति हो गई उसके बाद। अब आपको ये बताना है कि गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश, फर्स्ट सरमन किस जगह पर दिया था। सो धर्मचक्र मुद्रा में बेसिकली क्या रिप्रेजेंट किया जाता है? व्हील ऑफ धर्मा, यानी गौतम बुद्ध को किस तरह ज्ञान की प्राप्ति हुई, उसके बाद उन्होंने फर्स्ट सरमन दिया, इन बातों को रिप्रेजेंट किया जाता है धर्मचक्र मुद्रा के थ्रू। नेक्स्ट जो हमारे पास है वेरी फेमस भूमि स्पर्श मुद्रा। इसमें यूपीएससी सिविल सर्विस में क्वेश्चन भी आया हुआ है इस टॉपिक पे, सो इसे ध्यान से समझिए। जैसा कि नाम से पता चल रहा है, भूमि को स्पर्श करने की बात की जा रही है। अर्थ विटनेस मुद्रा भी इसे कहते हैं। आपको ध्यान ये रखना है कि जब गौतम बुद्ध ज्ञान की प्राप्ति कर रहे थे तो उन्हें बाधा डालने के लिए एक मारा नाम की डेमन आती है। अब इस ड-, इस डेमन पर गौतम बुद्ध जीत प्राप्त कर लेते हैं, उससे ऑब्स्ट्रक्ट नहीं होते हैं। इसी बात को विटनेस करने के लिए वो धरती अर्थ गॉडेस यानी धरती माँ को बुलाते हैं अस्थावरा। नाम ध्यान रख लीजिए, ये हो सकता है इन फ्यूचर क्वेश्चन बने, अभी तक तो नहीं आया इस पे क्वेश्चन। अस्थावरा, ताकि वो विटनेस कर सके कि किस तरह उन्हें एनलाइटनमेंट की प्राप्ति हुई। सो आई होप ये आप समझ गए भूमि स्पर्श मुद्रा क्या है। Witness to call earth goddess to witness his attainment of enlightenment, right. So enlightenment के अटेनमेंट को विटनेस करने के लिए अर्थ गॉडेस को बुलाना। नेक्स्ट देखिए वराद मुद्रा। अब वराद मुद्रा में क्या रिप्रेजेंट किया जाता है? ह्यूमन साल्वेशन यानी मानव मोक्ष की प्राप्ति को रिप्रेजेंट किया जाता है वराद मुद्रा के थ्रू। नेक्स्ट देखिए ध्यान मुद्रा, नाम से ही स्पष्ट हो रहा है ध्यान करने की बात की जा रही है। इसे अमिताभ स्कल्पचर के द्वारा रिप्रेजेंट किया जाता है। नेक्स्ट देखिए अभय मुद्रा। अभय का मतलब होता है फियरलेसनेस, जिसमें भय ना हो। इसे रिप-, अब मथुरा स्कल्पचर्स के ज़्यादातर इमेजेस जो हैं वो अभय मुद्रा में ही रिप्रेजेंट किए गए हैं। यहाँ पे आप अभय मुद-, अभय मुद्रा की इमेज देख सकते हैं, ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, ये आपने ज़रूर देखा होगा गौतम बुद्धा की इमेजेस में।
नेक्स्ट है वज्र मुद्रा। वज्र मुद्रा में रिप्रेजेंट किया जाता है फायरी थंडर बोल्ट को, जैसा कि वज्र का मतलब ही थंडर बोल्ट होता है। ये पांच एलिमेंट्स को रिप्रेजेंट करता है, air, water, fire, earth and metal को। नेक्स्ट देखिए वितर्क मुद्रा। सो तर्क वितर्क आपने ज़रूर सुना होगा। तर्क वितर्क का मतलब डिस्कशन होता है। गौतम बुद्धा के टीचिंग और डिस्कोर्सेज को डिस्कशन और उसकी ट्रांसमिशन, यानी जो गौतम बुद्धा की टीचिंग्स है उन्हें प्रोपगेट करने वाली मुद्रा वितर्क मुद्रा कहलाती है। नेक्स्ट है हमारे पास कर्ण मुद्रा। कर्ण मुद्रा का मतलब होता है बाधाओं को हटाने वाली मुद्रा। गौतम बुद्धा की इमेजेस में कर्ण मुद्रा की भी इमेज देखने को मिलती है। नेक्स्ट है हमारे पास अंजलि मुद्रा। अंजलि मुद्रा नमस्कार गेस्चर को रिप्रेजेंट करती है। सो ना UPSC के पूछे हुए क्वेश्चन को कर लेते हैं। बोला गया था गौतम बुद्ध की इमेजेस को sometime shown with the hand gesture called भूमि स्पर्श मुद्रा। कभी-कभी भूमि स्पर्श मुद्रा में दिखाया जाता है। भूमि स्पर्श मुद्रा क्या सिंबलाइज करता है? गौतम बुद्ध का अर्थ को बुलाना ताकि वो to watch over Mara and to prevent Mara from disturbing his meditation. Mara को बुलाना ताकि वो जो धरती माँ है वो रोक सके, प्रिवेंट कर सके मारा को, उन्हें मेडिटेशन को डिस्टर्ब ताकि उनकी ना हो। दूसरा बोला गया Buddha's calling of the earth to witness his purity and chastity despite the temptation of Mara. यानी मारा के द्वारा टेम्प्ट करने के बावजूद उनकी प्योरिटी और चेस्टिटी बनी हुई है, इस बात को विटनेस करने के लिए अर्थ को बुलाना। तीसरा बोला गया था Buddha's reminder to his follower that they all arise from earth and finally dissolve into earth. यानी गौतम बुद्ध का इस बात को अपने फॉलोवर को बताना कि वो सभी मिट्टी से ही अराइज हुए हैं और फाइनली मिट्टी में ही डिसॉल्व हो जाएंगे। और बोला गया दोनों ही ए और बी करेक्ट है। तो इसका करेक्ट जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। हमने देखा कि गौतम बुद्ध अर्थ को इस बात के लिए बुलाते हैं कि उनकी प्योरिटी और चेस्टिटी बनी हुई है मारा के द्वारा टेम्प्ट करने के बावजूद। So option B is correct here. Now next question करिए, ये UPSC CAPF का पूछा हुआ है। बोला गया है मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट में गौतम बुद्धा की इमेजेस को किस मुद्रा में कार्व किया गया है? पहला ऑप्शन है ध्यान मुद्रा, दूसरा अभय मुद्रा, तीसरा धर्म चक्र मुद्रा या चौथा वराद मुद्रा। सो मैंने आपको बताया कि इन सभी मुद्राओं में सबसे ज़्यादा पॉपुलर मुद्रा है अभय मुद्रा। ज़्यादातर बुद्धिस्ट इमेजेस में गौतम बुद्ध को अभय मुद्रा में ही डिपिक्ट किया गया है। सो now आप यहाँ पे इमेज देख सकते हैं गौतम बुद्धा की अभय मुद्रा में इस तरह की इमेज होती है। सो बेसिकली ये हैंड रिप्रेजेंटेशन ही अभय मुद्रा कहलाती है। ओके, ये भी अभय मुद्रा की ही इमेज है। Now next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको पेयर दिए गए हैं, उसके अकॉर्डिंग आंसर मार्क करना है। बोला गया भूमि स्पर्श मुद्रा, it calls the earth to witness the truth, यानी सच्चाई को विटनेस करने के लिए अर्थ को बुलाना। बिल्कुल सही है। To witness the truth, chastity, इस तरह की चीज़ों को विटनेस करने के लिए अर्थ को गौतम बुद्धा के द्वारा बुलाया जाना भूमि स्पर्श मुद्रा कहलाती है। नेक्स्ट बोला गया वितर्क मुद्रा। सो वितर्क का मतलब होता है डिस्कशन, ना कि मेडिटेशन। सो यहाँ से फिर ये सेकेंड रॉन्ग बन जाता है। सो मेडिटेशन वाली कौन सी मुद्रा है बताइए?
ध्यान मुद्रा कहलाती है मेडिटेशन वाली मुद्रा, तो सेकंड यहाँ पे रॉन्ग है। नेक्स्ट देखिए अभय मुद्रा इंडिकेट्स करता है टीचिंग और डिस्कशन को और इंटेलेक्चुअल डिबेट को। नहीं, वो तो वितर्क मुद्रा है। वितर्क मुद्रा में इस बात पर डिस्कशन होता है, बुद्धिस्ट डिस्कोर्सेज पर डिस्कशन होता है। सो यहाँ से सेकेंड और थर्ड रॉन्ग बनता है। अभय मुद्रा में क्या रिप्रेजेंट होता है? फियरलेसनेस। आपको मैंने इमेजेस भी दिखाई है अभय मुद्रा की। सो यहाँ पे सेकेंड और थर्ड रॉन्ग है और हमारा आंसर बन गया सेकेंड और थर्ड को जब आप एलिमिनेट करेंगे तो ऑप्शन बचा हमारे पास वन ओनली। इस टॉपिक से हमारे पास इतने ही क्वेश्चन थे। आइए क्विकली रिकैप कर लेते हैं। सो, सबसे पहली मुद्रा थी धर्म चक्र मुद्रा, जो कि रिप्रेजेंट करती है व्हील ऑफ धर्मा को और फर्स्ट सरमन को। नेक्स्ट भूमि स्पर्श मुद्रा पर काफ़ी हमने डिटेल में बात की, टचिंग द अर्थ, यानी अर्थ को बुलाना गौतम बुद्ध के द्वारा ताकि वो दिखा सके, विटनेस कर सके कि डिस्पाइट द टेम्पटेशन वो ओवरकम कर चुके हैं मारा को। नेक्स्ट वराद मुद्रा, वराद मुद्रा रिप्रेजेंट करती है ह्यूमन साल्वेशन को। ध्यान मुद्रा जो कि अमिताभ के द्वारा रिप्रेजेंट किया जाता है और ध्यान मुद्रा में दिखाया जाता है गौतम बुद्ध की ध्यान मुद्रा को। नेक्स्ट अभय मुद्रा जो कि फियरलेसनेस है और मथुरा स्कल्पचर्स में लार्जली डिपिक्ट किया गया है। नेक्स्ट है वज्र मुद्रा। वज्र का मतलब थंडरबोल्ट होता है, पांच तत्वों से मिलकर बना है, इस चीज़ को रिप्रेजेंट करती है। वितर्क मुद्रा में डिस्कशन और ट्रांसमिशन की बात होती है। नेक्स्ट करण मुद्रा बाधाओं को हटाने के लिए है और लास्ट में आपकी आती है अंजलि मुद्रा जो नमस्कार गेस्चर के द्वारा रिप्रेजेंट की जाती है। सो आई होप आपको इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। आपको ये वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you so much.